Hi friends and welcome to Khabar Bollywood. Film Kill की कामयाबी ने hindi cinema में सितारों के विदा होते रसूख को एक और हरी झंडी दिखाई है। फैंस को अब लीक से हटकर कहानियां पसंद आ रही हैं। सितारा कितना भी बड़ा क्यों ना हो, उससे फर्क नहीं पड़ता। अक्षय कुमार की फिल्म सरफिरा को दर्शक ठुकरा चुके हैं। अजय देवगन और अल्लू अर्जुन जैसे सितारे अपनी फिल्मों की रिलीज आगे खिसका चुके हैं और इधर नए निर्देशक निखिल भट्ट की नए चेहरे लक्ष्य व राघव जुएल के साथ बनी फिल्म नोट छाप रही है। बिना किसी बड़े सितारे और बिना किसी बड़े शोरगुल के रिलीज हुई फिल्म Kill ने रिलीज के पहले दस दिनों में ही मैदान मार लिया। फिल्म ने घरेलू बॉक्स ऑफिस पर जितनी कमाई की है, उससे कहीं ज्यादा रकम फिल्म के निर्माताओं ने विदेश में फिल्म के कारोबार में कमा ली है। युवाओं में बेहद लोकप्रिय action thrill film franchise John Wick के निर्देशक चैड स्टाल्स्की और Karan Johar मिलकर इस फिल्म का हॉलीवुड संस्करण बनाने जा रहे हैं और अब खबर है कि फिल्म का जल्द ही एक South सिनेमा संस्करण भी बनने जा रहा है। करीब 20 करोड़ रुपए की लागत से बनी फिल्म Kill के कलेक्शन में रिलीज के दूसरे ही दिन करीब बहत्तर फीसदी का उछाल देखा गया। सवा करोड़ रुपए से ओपनिंग करने वाली इस फिल्म ने दूसरे दिन यानी शनिवार को दो दशमलव पंद्रह करोड़ रुपए और रविवार को दो दशमलव सत्तर करोड़ रुपए की कमाई करते हुए पहले वीकेंड में ही छह करोड़ रुपए से ऊपर की कमाई कर ली थी। फिल्म ने इसके बाद पूरे हफ्ते एक भी दिन एक करोड़ रुपए से कम कमाई नहीं की और पहले हफ्ते में ही फिल्म 11 करोड़ रुपए से ज्यादा कमाने में कामयाब रही। रिलीज के ग्यारहवें दिन यानी दूसरे सोमवार तक फिल्म घरेलू बॉक्स ऑफिस पर करीब साढ़े पंद्रह करोड़ रुपए कमा चुकी है। जानकारी के मुताबिक South के दो मशहूर सितारों सुधीर बाबू और किरण अब्बावरम ने हाल ही के दिनों में फिल्म Kill के निर्माता Karan Johar से इसके South remake राइट्स खरीदने के लिए संपर्क किया है, लेकिन Karan Johar इसका South remake खुद ही बनाने के मूड में बताए जा रहे हैं। दक्षिण भारत में अपनी कंपनी धर्मा प्रोडक्शन के पैर जमाने के लिए Karan Johar अरसे से बेताब रहे हैं। सुपरहिट फिल्मों बाहुबली और आरआरआर से भी वो जुड़े रहे। South सुपरस्टार विजय देवरकोंडा के साथ फिल्म लाइगर बना चुके हैं Karan Johar. Friends, for more updates please to subscribe, share and like Khabar Bollywood. Thank you.